हेलो गाइस, Exam Targets में आप लोगों का स्वागत है। हमारा कोटेशन है, संघर्ष में ही सफलता है। आ, हम फिर से लाए हैं परीक्षा परीक्षा के लिए कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि बाल विकास के टॉपिक से हैं और ये क्वेश्चंस ये इस प्रकार हैं। पहला क्वेश्चन है, किशोरों में द्वंद्व उभरने का प्रमुख कारण है। ऑप्शन है पीढ़ियों का अंतर, अवसरों की प्रतिकूलता, निराशा तथा निस्सहायता, किशोरावस्था में स्वप्न दर्शन। इसका आंसर है बी, अवसरों की प्रतिकूलता। अब सेकंड क्वेश्चन है, पाठ्य चर्चा क्या है? शिक्षण पद्धति एवं पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु। सेकंड, विद्यालय विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम या मूल्यांकन प्रक्रिया, कक्षा में प्रयुक्त पाठ्य सामग्री। इसका आंसर अगर आपको पता है तो आप अपने माइंड में रिवाइंड रिवाइंड कीजिए। इसका आंसर देखते हैं क्या इसका आंसर बी है, विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम। पाठ्य चर्चा एक विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, डिसलेक्सिया संबंधित है, किस संबंधित है? मानसिक विकार है, गणितीय विकार है, पठन विकार है या व्यवहार संबंधी विकार है? ये क्या है? ये एक पठन विकार है, डिसलेक्सिया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्मन के अनुसार बुद्धि लब्धि होती है। अब ये टर्मन के अनुसार बुद्धि लब्धि जो होती है ये क्या है? ये एक यूनिट इसमें दिया गया है, इसका इसका कोई यूनिट नहीं है, बस नंबरिंग में कितने जैसे परसेंटेज होता है वैसे ही ये चीज़ दिया गया है, इसको मेज़र किया गया है दस लाख परसेंटेज के हिसाब से। तो ये वन ट्वेंटी से वन फोर्टी के बीच में है, वन टेन से वन थर्टी फाइव के बीच में है, या नाइन्टी से वन टेन के बीच में है, या एट्टी टू नाइन्टी है। तो इसका आंसर होगा नाइन्टी से वन टेन के बीच में है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, जब बच्चे को कोई नियम या सिद्धांत सिखाना हो तो अध्यापक प्रयोग करेगा, किस विधि का प्रयोग करेगा? आगमन विधि, निगमन विधि, विश्लेषण विधि, कहानी कथन विधि। तो अगर किसी बच्चे को कोई नियम सिखाना हो इसके लिए हम ऑप्शन ए जो है वो आगमन विधि का प्रयोग करेंगे, जिसको कि बच्चे को नियम और सिद्धांत अच्छे सिखाया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्याम पट्ट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या है? अक्षालेख है, लिखने में स्पष्टता है, बड़े अक्षर या छोटा अक्षर? इसका आंसर होगा ए, अच्छा लेख। भूल भुलैया परीक्षण के लिए उपयुक्त आयु है दस से सोलह वर्ष, छः से चौदह वर्ष, एक से तीन वर्ष, पाँच से दस वर्ष। इसका आंसर होगा डी, पाँच से दस वर्ष। समायोजन की प्रक्रिया है ए स्थिर, बी गतिशील, सी अस्था स्थानापन्न, डी अवरोधी। तो इससे समायोजन की प्रक्रिया होगी गतिशील, जो कि आंसर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान अध्ययन करता है। प्रेरणा व पुनर्बलन के प्रभाव का अध्ययन, या वंशानुक्रम व वातावरण का अध्ययन, या ध्यान वंश रुचि का अध्ययन, या वैयक्तिक भेदों का अध्ययन। तो इसका आंसर होगा बी, वंशानुक्रम व वातावरण का अध्ययन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटी कक्षाओं में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है। ए पढ़ाने की उत्सुकता, बी धैर्य व दृढ़ता, सी शिक्षा विधियों का ज्ञान, डी मानक भाषा का ज्ञान। इसका आंसर होगा बी धैर्य व दृढ़ता। छोटी कक्षाओं में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता धैर्य व दृढ़ता होती है, क्योंकि बच्चों को कम समझ में आता है, इसलिए उनको अच्छे समझाने में हमको पैसेंस और उनको टाइम देना पड़ेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक में सामाजिक भावना का विकास जन्मजात होता है। आप इस कथन से क्या सहमत हैं? मतलब इसमें जो जो इसमें आंसर्स दिए गए हैं वो ये हैं कि पूर्णतः सहमत हैं, संभवतः सहमत हैं, असहमत हैं या कुछ सीमा तक सहमत हैं। तो इसका आंसर होगा सी, असहमत है, क्योंकि बालक में सामाजिक भावना का विकास हम उनको हम खुद देते हैं, कभी कभी जन्मजात नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छात्रों में परस्पर सहयोग की भावना विकसित करने के लिए आप क्या करेंगे? तो इसके लिए इसके लाभ बनाएंगे, अन्य शिक्षकों के साथ मिलकर काम करेंगे, सहयोग भावना की कहानी सुनाएंगे, सहयोग न करने वाले को दंडित करेंगे। इसका ऑप्शन होगा बी, अन्य शिक्षकों के साथ मिलकर काम करेंगे। अब इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों की वृद्धि के अनुरूप उनकी रुचियां कैसी हो जाती हैं? बहुमुखी हो जाती हैं, बी सुदृढ़ व सीमित हो जाती हैं, सी अनियमित दिशा में चली जाती हैं, डी पहले जैसी रहती हैं। तो इसका आंसर होगा ए, बहुमुखी हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा का सबसे बड़ा उद्देश्य है छात्र धन कमा सके, बी ज्ञानार्जन कर सके, नेक्स्ट ऑप्शन बेहतर जीवन के लिए, या वो सम्मान पा सके। तो इसका आंसर होगा बी, शिक्षा का सबसे बड़ा उद्देश्य ज्ञानार्जन कर सके, इसीलिए होता है। एक बालक को संतुलन, सुधरेपन और स्वच्छता का अनुपालन करता है, तो यह किसका सूचक होता है? अगर कोई व्यक्ति संतुलन, सुधरेपन और स्वच्छता का अनुपालन करता है तो यह किसका सूचक होगा? ए रुचि का, नेक्स्ट अभिवृत्ति का, सी प्रशंसा का, या डी मूल्य का। तो इसका आंसर होगा सी प्रशंसा का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वभाव व और प्रकृति प्रकृति से छोटे बच्चे होते हैं, क्या होते हैं छोटे बच्चे? डरपोक तथा संकोची, निर्भीक तथा स्वतंत्र, या शांत तथा सक्रिय, या नेक्स्ट ऑप्शन सक्रिय तथा जिज्ञासु। तो इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है लास्ट वाला, सक्रिय तथा जिज्ञासु। अब इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, छात्र उस शिक्षक को पसंद करते हैं जो समस्याएं सुनता है, नाराज़ नहीं होता है, समय का पाबंद है या सुंदर है। तो छात्र किसको पसंद करते हैं? जो समस्याएं सुनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रौढ़ शिक्षा के लिए आयु वर्ग है छः से सोलह वर्ग, सोलह वर्ष है, या बारह से अट्ठारह वर्ष है, या अट्ठारह से पचास वर्ष है, या पंद्रह से पैंतीस वर्ष है। तो इसका आंसर डी होगा, प्रौढ़ शिक्षा के लिए पंद्रह से पैंतीस वर्ग वर्ष सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज की उन्नति का मूल है। ऑप्शन ए बाल बालिका शिक्षा एक समान हो, ऑप्शन बी बालिका शिक्षा को कम महत्व मिले, ऑप्शन सी बालिका शिक्षा अलग विद्यालय में हो, ऑप्शन डी केवल महिला अध्यापक हो। तो इसका ऑप्शन होगा ए, समाज की उन्नति का मूल है तो उसमें बाल बालिका शिक्षा एक समान हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटे बच्चों की ज्ञानेंद्रियों को क्रियाशील व सक्षम बनाने हेतु हमें क्या करना होगा? उनके समक्ष सामग्री रखकर निरीक्षण करवाएंगे, या वस्त्र उठाने रखने का काम सौंपेंगे, या उनको क्रियाशील रखेंगे, या नेक्स्ट ऑप्शन कक्षा कक्ष में शांत बैठने के लिए कहेंगे। तो इसका सही आंसर होगा सी, उनको क्रियाशील रखेंगे कि हमेशा कोई ना कोई वो एक्टिविटी करते रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रश्न नंबर ट्वेंटी वन है, कक्षा में श्रेष्ठ अनुशासन की कसौटी है। ऑप्शन ए शांति में आवेष्टित कक्षा, या नेक्स्ट कक्षा में शांतिपूर्ण शिक्षण शिक्षण प्रक्रिया, या नेक्स्ट कक्षा में अपेक्षित सहभागिता, या नेक्स्ट है शिक्षक छात्रों का आक्रामक व्यवहार। तो इसका ऑप्शन सही होगा कक्षा में शांतिपूर्ण शिक्षण प्रक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनौपचारिक शिक्षा की व्यवस्था की गई है कितने आयु वर्ग में? तो इसमें है ऑप्शन ए छः से ग्यारह आयु वर्ग, बी है नौ से चौदह आयु वर्ग, सी है पंद्रह से पैंतीस आयु वर्ग, या फिर कोई लिमिट नहीं है, मतलब कोई आयु सीमा नहीं है। तो इसका आंसर डी ही होगा, जिसकी कोई आयु सीमा नहीं है। आप कभी भी अनौपचारिक शिक्षा की व्यवस्था है वो आप कभी भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छात्रों में सामाजिक चेतना विकसित की जा सकती है। तो इसका ऑप्शन है अध्यापक के भाषण से, उनके साथ विचार विमर्श करने से, सी पसंदीदा पुस्तक पढ़ने से पढ़ाने से, या समाचार पत्रिका पढ़ाने से। तो इसका आंसर होगा डी समाचार पत्रिका पढ़ाने से।
नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फोर है, लंबे और कठिन शब्दों का उच्चारण करवाने के लिए आप क्या करेंगे? तो ऐसे में पहला ऑप्शन है ऐसे शब्द बार बार बुलवाएंगे, बी शब्दों को खंडों में बांट कर बुलवाएंगे, या सी मिलते जुलते उच्चारण वाले शब्द पहले बुलवाएंगे, या फिर जो ऑप्शन ए और बी दोनों। तो इसका आंसर होगा डी, ऑप्शन ए और बी दोनों। ऐसे शब्द बार बार बुलवाएंगे और शब्दों को खंडों में बांट कर बुलवाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव है, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की देन है कोठारी कमेटी या राधाकृष्णन आयोग, राष्ट्रीय शिक्षा नीति, मुदालियार नीति या मुदालियार आयोग। तो इसका ऑप्शन होगा सी, राष्ट्रीय शिक्षा नीति। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, कोई छात्र आपके प्रश्नों के उत्तर नहीं देता तो आप क्या करेंगे? ऑप्शन ए है स्वयं बता देंगे, बी सहायक पुस्तक से मदद लेने को कहेंगे, सी अन्य बच्चों से मदद लेने को कहेंगे, या डी उत्तर न देने का कारण जानेंगे। तो इसका ऑप्शन सही होगा सी, अन्य बच्चों से मदद लेने को कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माध्यमिक छात्रों के लिए स्वकेंद्र परीक्षा प्रणाली उपयुक्त है क्योंकि ऑप्शन ए विद्यालय से दूर नहीं जाना पड़ता, ऑप्शन बी नकल में सुविधा होती है, ऑप्शन सी अपने केंद्र पर अनुशासित रहते हैं, या ऑप्शन डी दूसरे परीक्षा केंद्र पर छात्र निराश हो जाते हैं। तो इसका ऑप्शन सही होगा ए, विद्यालय से दूर नहीं जाना पड़ता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, कक्षा में अध्यापक को अधिकाधिक प्रश्न पूछने चाहिए क्योंकि पहला ऑप्शन प्रधानाचार्य प्रसन्न होते हैं, बी कक्षा कक्ष में अनुशासन रहता है, सी छात्रों को अभिव्यक्ति का अवसर मिलता है, और डी शिक्षक को अभिव्यक्ति का अवसर मिलता है। तो इसका आंसर सही होगा सी, छात्रों को अभिव्यक्ति का अवसर मिलता है, इसलिए कक्षा में हमेशा अध्यापक को अधिक से अधिक प्रश्न पूछना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो प्रेरक वातावरण के संपर्क में आने से विकसित होते हैं वे क्या हैं? जन्मजात प्रेरक हैं, ऑप्शन बी प्राकृतिक प्रेरक हैं, सी अर्जित प्रेरक हैं, या फिर सभी, डी ऑप्शन उपरोक्त सभी। तो इसमें सही होगा डी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्याख्यान देते समय कोई उदंड छात्र बाधा उत्पन्न करता है तो आप क्या करेंगे? ऑप्शन ए उसे दंड देंगे, ऑप्शन बी कक्षा से बाहर निकाल देंगे, ऑप्शन सी चुप रहने के लिए कहेंगे, ऑप्शन डी धैर्यपूर्ण उसकी बातें सुनेंगे। तो उसका क्या, उसका आंसर होगा डी धैर्यपूर्ण उसकी बातें सुनेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों में व्यक्तिगत शैक्षिक विभिन्नता का प्रमुख कारण क्या है? वंशानुक्रम, वातावरण, बुद्धि का अंतर, या वंशानुक्रम तथा वातावरण दोनों। तो इसका आंसर होगा डी वंशानुक्रम तथा वातावरण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्यापक कक्षा में प्रवेश करते ही छोटे छोटे प्रश्न पूछता है, वह बच्चों का कौन सा परीक्षण कर रहे हैं? ए मौखिक, बी लिखित, सी प्रायोगिक या डी क्रियात्मक। तो इसमें ए होगा मौखिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्यापक छात्रों के व्यक्तिगत विभेद किस प्रकार सर्वोत्तम ढंग से ढंग से जान सकता है? ए निबंध लिखवाकर, या नेक्स्ट वाद विवाद प्रतियोगिता से, या फिर नेक्स्ट परीक्षा परिणाम से, या फिर मनोवैज्ञानिक परीक्षण से। तो इसका ऑप्शन होगा डी मनोवैज्ञानिक परीक्षण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विधि में अध्ययनकर्ता बच्चों या माता-पिता या अध्यापक से मिलकर विविध प्रश्न पूछता है? तो इसका ऑप्शन है साक्षात्कार विधि, बी वैयक्तिक विधि, सी निरीक्षण विधि, डी प्रयोगात्मक विधि। तो इसका आंसर होगा ए साक्षात्कार साक्षात्कार विधि। मतलब ये हुआ कि अध्ययनकर्ता जो है वो बच्चों या माता-पिता या अध्यापक से मिलकर साक्षात्कार विधि से ही प्रश्न पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर शिक्षा की सिफारिश किस आयोग ने की? तो इसका ऑप्शन है नई शिक्षा नीति, B Kothari committee, C basic शिक्षा समिति, या डी यशपाल समिति। तो इसका आंसर होगा ए नई शिक्षा नीति। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपका स्थानांतरण ऐसे क्षेत्र में होता है जहाँ की भाषा आप समझ नहीं सकते हैं, तो आप क्या करेंगे? ए स्थानांतरण का प्रयास करेंगे, या बी जो होगा देखा जाएगा, या फिर सी ऑप्शन भाषा सीखने का प्रयास करेंगे, या फिर डी ऑप्शन अधिकाधिक मौन रहेंगे। तो आप तो एक टीचर बनने जा रहे हैं बाल विकास के लिए, तो इसमें आपका ऑप्शन सी है भाषा, वहाँ की भाषा सीखने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण कार्य में दैनिक जीवन की घटनाओं को समावेश करने से क्या होगा? छात्र प्रसन्न रहते हैं, या अध्यापक को ज़्यादा परिश्रम नहीं करना पड़ता, या सी शिक्षण रुचिकर सरल तथा उपयोगी बनाता है, या फिर डी कक्षा में शांति बनी रहती है। तो इसका ऑप्शन होगा सी शिक्षण रुचिकर शिक्षण रुचिकर सरल तथा उपयोगी बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आजकल छोटे बच्चों पर पुस्तकों का बोझ अधिक होता है, इसके हानिकारक होने के संबंध में आपकी क्या राय है? तो इसमें अगर इसमें चार ऑप्शन है, एक ऑप्शन है छात्र प्रत्येक का अध्ययन नहीं करते या कर सकते हैं, सेकंड है अधिक भार से मानसिक विकास अवरुद्ध होता है, सी है अध्ययन के प्रति अरुचि उत्पन्न होती है, या डी कंधे की हड्डी पर कुप्रभाव पड़ता है। तो इसमें ऑप्शन सही होगा बी वाला, अधिक भार से मानसिक विकास अवरुद्ध होता है, सही है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन, छात्रों में श्रम के महत्व के विकास हेतु शिक्षक को स्वयं श्रम करना चाहिए, भाषण देना चाहिए, या फिर सी छात्रों को अवसर देना चाहिए, या फिर डी श्रमजीवी लोगों के उदाहरण देने चाहिए। तो इसमें ऑप्शन सी है, छात्रों को अवसर देना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि लास्ट क्वेश्चन है, परीक्षा समीप आने पर पाठ्यक्रम पूरा न होने की दशा में अध्यापक को चाहिए कि वो क्या करें, वो छात्रों को स्वयं पाठ्यक्रम पूरा करने को कहेंगे, या कुछ चुनिंदा प्रश्न करवा देंगे, या घर बुलाकर पाठ्यक्रम पूरा करेंगे, या अतिरिक्त समय देकर पाठ्यक्रम पूरा करेंगे। तो ये डी वाला है, अतिरिक्त सम, अतिरिक्त समय दे करके पाठ्यक्रम पूरा। तो दोस्तों ये चालीस प्रश्न आप इसको देखें, इसको पढ़ें, इसके आगे के क्वेश्चंस आपको पढ़ना है तो आप इस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आप इसके आगे की वीडियो देख सकें और आप संघर्ष करें अच्छे से, आपको सफलता मिले, क्योंकि संघर्ष में ही सफलता है। ठीक है, thank you.